रिकॉर्डिंग पे इसको लगा देता हूँ, तो अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आप लोग इसको बाद में देख सकते हैं। तो हम डिस्कस कर रहे हैं ग्राफ्स के बारे में। ग्राफ एक data structure है। इससे पहले आपने जो data structure पढ़े हैं ये पढ़े हैं array, stack, queue, link list, tree. और ट्री एंड graph में अगर हम डिफरेंस की बात करें, जैसे ये फर्स्ट वाला यहाँ पे हमने जो फिगर बनाया हुआ है, it is a graph as well as tree, and second one is graph but it's not a tree. And it's not a tree because graph without cycle is called tree. तो कोई साइकिल नहीं होनी चाहिए प्रेजेंट। अगर कोई साइकिल प्रेजेंट हो जाती है तो हम उसको ट्री नहीं कहते हैं। और कुछ प्रॉपर्टीज आपने शायद से पढ़ी होंगी ट्री की। तो ट्री में मान लीजिए टू वर्टिसेस हैं कोई, any two vertices x and y, there is only one path between x and y। ये ट्री की खासियत है। लेकिन क्या graph के लिए ऐसा कह सकते हैं हम? graph के लिए ऐसा नेसेसरी नहीं है। ट्री के लिए तो ठीक है। ट्री आप देख रहे हैं यहाँ पे कि अगर कहीं भी साइकिल बनती है तो हम उसको ट्री नहीं बोल सकते। जैसे इसको हमने बोला ये ट्री नहीं है, बट ये दोनों graph हैं। इसका क्या मतलब है? All trees are graphs but all graphs are not tree. या आप इस तरीके से भी इसको लिख सकते हो। अगर हम ट्री की बात करें तो they are all subset of graph, right. तो बेसिकली हम यहाँ पे graph की बात कर रहे हैं। तो graph हम इसको जनरली जी से डिनोट करते हैं। और जो हम graph की बात करते हैं, graph बेसिकली दो चीजों दो चीजों से बना होता है। एक तो फाइनाइट सेट ऑफ vertices होनी चाहिए, जिसको जनरली आप वी से दिखाते हैं। तो v1, v2, v3 and so on up to Vn तक, राइट। और दूसरी चीज होनी चाहिए फाइनाइट सेट ऑफ एजेस। और एजेस कैसी होंगी?
finite set of edges, या हम कह सकते हैं एक ordered पेयर मिलेगा आपको in the form of U V. इसको edge बोलेंगे। इसमें यू वी एक वर्टेक्स है और वी भी एक वर्टेक्स है, राइट। हम ऑर्डर्ड की बात क्यों कर रहे हैं, इस बात का ध्यान रखना भी जरूरी है, क्योंकि ऑर्डर्ड की हम इसलिए बात कर रहे हैं, जैसे यू वी है तो ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि यू वी और वी यू दोनों सेम हो। और ये पर्टिकुलरली कब की बात है, जब हमारे पास एक directed graph होता है। ये बात सब समझ में आ रही है बच्चों आपको?
Yes sir.
ठीक है, तो एक edge के पास क्या-क्या हो सकता है? एक edge अगर हमारे पास है तो एक edge में क्या-क्या चीजें हो सकती हैं? एक edge के पास हो सकती है कोई वेट हो सकता है, जिसको हम कॉस्ट भी बोल सकते हैं कभी-कभी, ठीक है, या वैल्यू बोल सकते हैं, आप इस टाइप की कुछ भी चीजें बोल सकते हैं। जैसे आप, अब हम एप्ली-, थोड़ा एप्लीकेशन की बात कर लेते हैं कि एप्लीकेशंस क्या-क्या हैं graph की, ये समझना भी जरूरी है। अदरवाइज आपको ये, अगर आप ये एप्लीकेशन नहीं समझ पाएंगे तो आपको ये नहीं लगेगा हमको graph क्यों सीखना चाहिए। तो graph सीखने के पीछे कुछ, अ, हमारे पास मोटिवेशंस हैं कि हमको graph क्यों सीखना चाहिए। तो पहले तो मैं आप लोगों से सुनना चाहता हूँ, एक एक करके आप बता सकते हैं मुझे, आपको क्या लगता है कि graph हमें क्यों पढ़ना चाहिए, क्या जरूरत है इसकी, क्या एप्लीकेशंस हैं, बताओ। कौन-कौन बता सकता है? ये कौन है सबसे ऊपर, six F zero M L T के? अपना नाम तो ऐसा रखा करो जिसे पता भी चल जाए। कौन बता सकता है? अमन, सेकंड नंबर पे जो आप है अमन, अमन सिंह भी, आशीष दास। सिर्फ ज्वाइन करने के लिए ज्वाइन किया है या क्लास अटेंड करना चाहते हैं आप लोग? और कौन बता सकता है? या कौन लिख रहा है? आशीष दास। आशीष दास बोलो, बोलो ना, लिख क्यों रहे हो? बोलो, जब मैं बोल रहा हूँ तो आप भी बोलो, तभी तो डिस्कशन होगा। ये लैब है बेटा।
माइक नहीं चल रहा है।
The distance, shortest distance.
Shortest distance, okay, जैसे कहाँ पे आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस की जरूरत पड़ रही है? जैसे कोई एग्जांपल, जैसे आशीष दास ने लिखा, you know Google Maps में, ठीक है, राइट।
Sir Google Maps.
तो सबसे पहले आशीष ने लिखा कि हम Facebook में ग्राफ्स का यूज होता है, ठीक है, that is one thing. Google Maps में ग्राफ्स का यूज होता है, कहाँ कहाँ पे होता है ये बात अभी हम डिस्कस कर लेंगे। लेकिन एक लड़की ने अभी कहा, क्या नाम है बच्चे आपका?
Sir Vibhuti.
विभूति, ठीक है। विभूति ने कहा है कि हम शॉर्टेस्ट पाथ फाइंड आउट कर सकते हैं।
सर बेसिकली मतलब जैसे नेटवर्क्स के बीच में कम्युनिकेशन के लिए भी graph यूज होता है।
हम्म, ठीक है। जैसे नेटवर्क में कम्युनिकेशन, जैसे किस नेटवर्क की बात कर रहे हैं आप?
सर मतलब कोई सा भी नेटवर्क हो सकता है, जैसे जब जैसे हम दो nodes हैं तो वो जैसे कम्युनिकेट कर रहे हैं आपस में।
ठीक है, हम नेटवर्क की बात कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कोई भी नोड हो सकती है, आप कह रहे हैं कि नेटवर्क कुछ भी हो सकता है। जैसे हमारे केस में अगर देखा जाए, जो हम डिस्कस कर रहे हैं सारा सारा, ये Facebook जो है, गूगल मैप है, और जिस भी हम अगर सोशल मीडिया की बात करते हैं, ये सारे के सारे क्या हैं, नेटवर्क ही तो है हमारे, हैं कि नहीं है? नेटवर्क है ना ये कि नहीं है?
Yes sir.
Yes.
जैसे अगर जैसे अगर आप Facebook के नेटवर्क की बात करें तो मान लीजिए ये कोई ए है, ये बी है, ये सी है, और ए से बी की तरफ ये एरो जा रहा है, तो एक्चुअली ये स्टूडेंट ए है, या हम Facebook का जो भी यूजर है उसको ए बोल सकते हैं, बी बोल सकते हैं, और यहाँ पे कुछ ऐसा कनेक्शन भी है। तो ए और बी आपस में कनेक्टेड है, इसका क्या मतलब है? ए और बी आपस में कनेक्टेड है Facebook में, इसका मतलब, मतलब क्या है?
Sir A A and B आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं।
कम्युनिकेट कर रहे हैं, फ्रेंड्स हैं एक्चुअली, हम ऐसा बोल सकते हैं, राइट।
यस
और हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि ये फ्रेंड्स हैं, राइट। तो ये तो बात रही Facebook की। और ये graph जब हम Facebook की बात कर रहे हैं तो ये graph किस टाइप का होना चाहिए, डायरेक्टेड होना चाहिए या अनडायरेक्टेड होना चाहिए? अगर Facebook की बात करें हम, और ये हम जो रिलेशन की बात कर रहे हैं ये फ्रेंड्स वाला रिलेशन है कि ए एंड बी आपस में फ्रेंड्स हैं, तो ये किस टाइप का आ, graph होना चाहिए, डायरेक्टेड या undirected?
Sir
Undirected.
Sir undirected.
Undirected graph. Undirected क्यों होना चाहिए?
अनडायरेक्टेड क्यों होना चाहिए?
सर क्योंकि तो बी भी ए का फ्रेंड होगा, मतलब वाइस वर्सा दोनों चीजें ट्रू हैं।
ठीक है, तो इसमें क्या है कि अगर ए बी का फ्रेंड है तो बी ए का भी फ्रेंड होगा, राइट? तो इसीलिए इस टाइप के ग्राफ्स को हम अनडायरेक्टेड graph बोलते हैं, जिसमें अगर किसी भी साइड रिलेशन हो तो वो सेम ही रिलेशन होगा, राइट? अगर मैं यही Twitter की बात करूं और Twitter में मान लीजिए यूजर ए है, यूजर बी है और यूजर सी है, और ये एरो इधर से इधर जा रहा है, ये इधर से इधर जा रहा है, और मैं इसको फॉलो वाला यहाँ पे एक रिलेशन देता हूँ कि इनमें से एक यूजर दूसरे को फॉलो करता है, तो Twitter के graph किस टाइप का होना चाहिए? ये अनडायरेक्टेड होना चाहिए या डायरेक्टेड होना चाहिए?
Sir directed.
Undirect.
Sir directed.
ये डायरेक्टेड होना चाहिए। ये डायरेक्टेड क्यों होना चाहिए? जैसे अगर हम बोल रहे हैं कि इसका मतलब है बी ए को फॉलो कर रहा है, राइट, एंड सी बी को फॉलो कर रहा है, या जो सी है वो ए को फॉलो कर रहा है, तो कोई जरूरी नहीं कि वापस ए अगर सी को फॉलो कर रहा है तो सी भी ए को फॉलो कर रहा है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, राइट? या ए बी को फॉलो कर रहा है तो ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि बी ए को फॉलो करे। तो इस टाइप के graph को हम directed graph बोलते हैं। ये बात आ रही है आपको समझ में सबको? तो जब भी हम ग्राफ्स की बात करते हैं तो हमारे पास दो टाइप के graph होंगे, तो directed graph होगा या तो अनडायरेक्टेड graph होगा। अब मैं कोई जैसे एक एग्जांपल ले लेता हूँ graph का, आपको ये एग्जांपल काफी जगह मिल भी जाएगा। तो suppose we have some nodes, maybe इसको हम जीरो बोलते हैं, इसको वन बोलते हैं, एक यहाँ पे इसको टू बोलते हैं, और फिर वापस आते हुए इसको थ्री बोलते हैं और इसको फोर बोलते हैं, और ये सारे आपस में कनेक्टेड है, राइट? और ये बेसिकली हमारा अनडायरेक्टेड graph है। अब जब आप कंप्यूटर में प्रोग्रामिंग करते हैं, या जब हम अभी प्रैक्टिकल की बात कर रहे हैं स्पेसिफिकली, जब आप लैब की बात करेंगे, थ्योरी तो आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, आ, लेकिन थ्योरी में आपने सिर्फ ये पढ़ा कि ये कहाँ यूज होते हैं या graph कितने टाइप के होते हैं, या डायरेक्टेड होते हैं या अनडायरेक्टेड होते हैं, या कहाँ कहाँ एप्लीकेशन है इनकी, ये आप सब पढ़ रहे हैं, लेकिन आपको इम्प्लीमेंट भी तो करना है उसको। जब आप इम्प्लीमेंट करेंगे तो कोई भी डेटा, जैसे आपने मान लीजिए Twitter से डेटा लिया राइट। तो Twitter का डेटा यूजर वाइज आपके पास आया और उस पर आप कुछ एनालिसिस करना चाहते हैं, या आप गूगल में कुछ सर्च करते हैं कि गूगल सर्च भी तो graph, graph पे बेस्ड है, है ना। अगर आपने, अगर आपने सुना होगा इस चीज़ के बारे में, नॉलेज graph के बारे में, तो अच्छी बात है। अगर नहीं सुना तो आप ये एक बार देख लेना, इसके बारे में पढ़ लेना, आपको थोड़ा आइडिया लगेगा कि ये नॉलेज graph होता क्या है। बेसिकली नॉलेज graph ऐसा होता है कि जैसे गूगल पे आप कुछ सर्च करते हैं, आपने कोई लेट us suppose एक मूवी सर्च की, या मूवी ना सर्च करते हुए आपने कोई साइंटिस्ट सर्च किया, मे बी अल्बर्ट आइंस्टाइन सर्च किया आपने, तो अब क्या होगा, आपने गूगल के साइट में देखा होगा यहाँ पे सिमिलर पर्सनैलिटीज रहती हैं, बिल्कुल आपके यहाँ पे सजेशंस में रहते हैं। या सिमिलरली अगर हम मूवी की भी बात कर लें, आपने कोई एक मूवी सर्च की तो साइड में आपको कुछ और सिमिलर सजेशंस मिलते हैं। वो सिमिलर सजेशन मल्टीपल तरीके से हो सकते हैं, उनके अलग-अलग पैरामीटर्स हो सकते हैं, जैसे सिमिलरिटी किस-किस तरीके से देखी जा सकती है। हो सकता है उस टाइम के हिसाब से हो, जैसे ये साइंटिस्ट किस टाइम पे थे, तो वैसे बाकी साइंटिस्ट जो उस वक्त के हैं या उस टाइम के हैं उनके टाइम के हिसाब से वहाँ पे दिखाया जा सकता है। या और किस तरीके से हो सकता है, टाइम के अलावा उनका फील्ड क्या है रिसर्च का, उसके हिसाब से हो सकता है, राइट। या मल्टीपल और भी कोई तरीके हो सकते हैं, मे बी हम उनके लोकेशन के हिसाब से भी उनको अरेंज कर सकते हैं, और वो किसी दूसरे को, आप बहुत सारी जगह आपने रिकमेंडेशन या इस टाइप की चीज़ें देखी होंगी। तो graph एक्चुअली बहुत सारी जगह यूज होता है, ये सब ग्राफिकल चीज़ें हैं। तो इसकी बात करते हैं हम, इस पर्टिकुलर graph की 0 1 2 3 4 वाले की। तो जब भी हम किसी graph की बात करते हैं तो हमको उसको रिप्रेजेंट करना पड़ता है। तो graph रिप्रेजेंटेशन कितने तरीके से हो सकता है, ये पढ़ा है आपने? बता सकता है कोई graph रिप्रेजेंटेशन कितने तरीके से हो सकता है बच्चों? दो तरीके पढ़े होंगे आपने।
Sir two ways
तो पहला तरीका क्या है? Adjacency,
Adjacent list.
ठीक है, मैट्रिक्स पहला तरीका, और या लिस्ट बोल दीजिए पहला तरीका, और दूसरा तरीका है Adjacency List, राइट। ये दो तरीके हैं आपके पास, और भी कुछ तरीके हैं, लेकिन बेसिकली हम इन दोनों तरीकों पे ज़्यादा ध्यान देते हैं।
राइट। तो इनमें से कौन सा आपको चूज करना चाहिए और कौन सा नहीं करना चाहिए, किस वक्त करना चाहिए, वो सब हम देखने वाले हैं। तो अगर हम पहले Adjacency Matrix की बात करें तो इस graph के लिए Adjacency Matrix अगर हमको बनानी है 0 1 2 3 4 के लिए, तो हम फर्स्ट वाला स्टार्ट करते हैं। तो ये बेसिकली मैट्रिक्स जैसा ही कुछ बनेगा, जैसे मैट्रिक्स आपने पढ़ी होगी पहले से। तो ये Adjacency Matrix क्या है, एक टू डी एरे है जो आप बनाएंगे इसको रिप्रेजेंट करने के लिए। जब भी आप इस टाइप के graph को शो करना चाहते हैं या इस टाइप के graph को दिखाना चाहते हैं तो आप एक टू डी एरे बनाएंगे। और इस टू डी एरे का साइज कितना होगा कोई बता सकता है? जैसे हमारे पास अगर हम माने कि हमारे पास एक graph है जी graph, और इसमें जो नंबर ऑफ vertices हैं वो वी है और जो नंबर ऑफ एजेस हैं वो ई है, तो आप बता सकते हैं इस टू डी मैट्रिक्स एरे का साइज कितना होगा?
V cross V.
Okay, अरे बच्चों आप ना जो यहाँ लिख रहे हो, आप अपने आप को अनम्यूट नहीं कर पा रहे हैं क्या? यहाँ मत लिखो, देखो अभी आपको स्क्रीन अगर दिख रही होगी तो मैं इसको आप देख रहा हूँ, आपने जो जो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो कोशिश करो कि आप बोलो जो आप बोलना चाहते हैं, अदरवाइज मैं देख नहीं पाऊंगा जो भी आप लिख रहे हैं वहाँ पे। तो we cross we, अब बहुत सारे लोगों ने सही आंसर दिया है, we cross we. तो आपको करना क्या है, जैसे ये ऊपर वाली ये जो graph दिया हुआ है 0 1 2 3 4 वाला, तो हम एक ऐसा graph बनाएंगे जिसमें हम 0 1 ये इंडेक्स है एक्चुअली उनके 2 3 4 and similarly 0 1 2 3 and 4। अब इस graph में आपको क्या करना है, जो भी जैसे इस एरे को हम क्या मान सकते हैं, मे बी ए मान लीजिए आपने इसका नाम, ठीक है। और जब हम ए graph की बात कर रहे हैं तो ith row and jth column, basically हम इस तरीके से ही किसी भी graph को दिखाते हैं या किसी भी मैट्रिक्स को ith row and jth column में। तो जब ए, आई और जे इसका मतलब है कि ith row and jth column में अगर कोई एज एग्जिस्ट करती है, जैसे इस graph में अगर जीरो जीरो देखा जाए तो ये जीरो जीरो किस तरीके से दिखाया जाएगा यहाँ पे, ए जीरो जीरो। तो इस graph को देखो पहले एक बार, जीरो जीरो दिख गया आपको? तो ए जीरो जीरो में जीरो आना चाहिए कि वन आना चाहिए? यहाँ पे जीरो आना चाहिए या वन आना चाहिए?
Zero.
Zero.
Zero zero आना चाहिए, राइट। तो जहां जहां पे कोई एजेस नहीं है उन दो vertices के बीच में, वहां पे जीरो आएगा, ठीक है। और जहां जहां पे जहां जहां पे एजेस हैं वहां पे वन आ जाएगा। तो अब अगर आप इसको देखो, जीरो से कहाँ कहाँ एजेस हैं, वन पे है एंड फोर पे है और कहीं पे नहीं है। तो हम क्या करेंगे, वन पे और फोर पे वन कर देंगे, बाकी रहने देंगे। सिमिलरली वन से देखेंगे कहाँ कहाँ पे जा रहा है, वन से टू पे भी है, थ्री पे भी है, फोर पे भी है, जीरो पे है। मतलब वन को छोड़ के हर जगह वहां पे वन आना चाहिए। तो यहाँ पे कर देते हैं वन, बाकी हर जगह ऐसे ही टू का देखना है हमें, तो टू से देखिए कहाँ कहाँ जा रहा है, वन एंड थ्री पे, वन पे और थ्री पे, बाकी जीरो। ऐसे ही थ्री पे देखा जाए अगर तो वन टू फोर पे, वन टू एंड फोर, और फोर का देखा जाए तो जीरो पे, वन पे एंड थ्री पे, जीरो वन एंड थ्री पे वन आ जाएगा। तो इस तरीके से आपका ये Adjacency Matrix की फॉर्म में आपने दिखा दिया कि ये graph इस तरीके से दिखाया जाएगा, राइट। एक चीज आपको ध्यान रखनी है, जब आप डायरेक्टेड और अनडायरेक्टेड की बात करेंगे तो उसमें एंट्रीज वैसे आपको खुद ही पता चल जाएंगी। अगर इस चीज को देखें हम यहाँ पे जीरो वन टू थ्री फोर है, तो वैसे मैं आपको एक काम करता हूँ, फाइव बाई फाइव की ऐसे मैट्रिक्स इस तरीके से बना के दिखाता हूँ। अब जीरो वन टू थ्री आपको पता है कहाँ पे क्या है, और थोड़ा आई थिंक ऐसे, तो zero one zero zero one one zero one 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 और उसके बाद जीरो वन जीरो वन जीरो।
ठीक है, ऐसे बॉक्सेस बना के आपको हो सकता है थोड़ा आसानी हो इस चीज को समझने में। तो क्योंकि ये अनडायरेक्टेड graph है और अनडायरेक्टेड graph में अगर A I J equal to one है तो ए जे आई कितना होगा, कितना होगा बता सकते हैं आप? जीरो होगा या वन होगा ए जे आई, अगर आई जे वन है तो? यहाँ पे देखो डायगोनल वन होगा।
वन होगा सर।
वन क्यों होगा कोई बता सकता है? क्या रीजन है? अगर आपने बोला वन होगा तो क्या रीजन?
क्योंकि सर अनडायरेक्ट graph
क्योंकि अनडायरेक्टेड है, ठीक है। अगर आई से जे की तरफ आ, कोई रिलेशन है तो वो जे से आई की तरफ भी है। और यहाँ पे डायगोनल मैट्रिक्स अगर आप देखें, ये डायगोनल अगर आप ये रो देखें तो ये सारी जीरो है। इसका क्या मतलब है? No self loop. Self loop समझते हैं? सेल्फ लूप का मतलब होता है for a vertex V there is an edge to itself, ये इसका मतलब होता है। तो यहाँ पे सारे जीरो हैं, इसका मतलब खुद कहीं भी एक एज नहीं है अपने आप पे। और अगर आप इस तरीके से देखें, ये देखो ये जीरो वन है और ये वन जीरो है, तो ये दोनों सेम है। आपको ऐसे ही दिखेंगे, ये वाला सेम, ये वाला सेम, ये वाला सेम, इस तरीके से, राइट। अब हम थोड़ा थोड़ा कॉम्प्लेक्सिटी की बात भी कर लेते हैं इसके बीच में। <clears throat> मैं आपसे कुछ कुछ चीजें पूछूंगा, जैसे इसकी अगर कोई एज रिमूव करनी है इस graph की तो कितना टाइम लगेगा बच्चों हमको इसको रिमूव करने में, यहाँ से एज को?
कांस्टेंट।
कांस्टेंट टाइम लगेगा। कैसे कांस्टेंट टाइम कैसे लगेगा?
सर जो एज रिमूव करनी है उस जगह पे जीरो कर देंगे।
राइट, तो जिस एज को रिमूव करना है वो हमारा काम ओ वन में हो जाएगा। जैसे ए आई और जे, अगर ये वाली एज रिमूव करनी है हमें तो ए आई जे में हम जीरो कर देंगे, बस हो गया हमारा काम। ये हमारा रिमूव करने का काम हुआ, ठीक है। अगर आपको मान लीजिए ऐड भी करनी है तब भी ऐसी हो जाएगा, अगर ऐड करनी है तो वो भी जीरो ओ वन में हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर आपको एक फंक्शन है मान लीजिए हैज एज, और इसके अंदर मान लीजिए x एंड y दो vertices पास की जाती हैं और ये रिटर्न करता है आपका either true and false। ठीक है, तो इसको कितना टाइम लगेगा? इसको भी सिमिलर टाइम लगेगा। क्यों? क्योंकि बस उसको सिर्फ ये चेक करना है, एज होगी तो यहाँ पे वन होगा, नहीं होगी तो जीरो होगा, बस इतना ही चेक करना है इसको। तो इससे आपको पता चल जाएगा। तो कुल मिला के ये वाला जो हमारे पास रिप्रेजेंटेशन है graph का, ये graph का रिप्रेजेंटेशन हमको सिर्फ ये ये बता रहा है, या ये जो graph का रिप्रेजेंटेशन हमारे पास है, इससे हमारे लिए ये आसान हो जा रहा है, हमको ये चीजें आसान हो जा रही हैं कि एज रिमूव करनी है या ऐड करनी है या चेक करना है, ये सारी चीजें आसान हो जा रही हैं, राइट। हो सकता है ये चीजें हमारे लिए ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी की हों जब हम दूसरे रिप्रेजेंटेशन की बात करें, ठीक है, वो हम तब डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के लिए अगर आप देखें तो ये चीजें हो रही हैं इसमें, तो ये इसका बेनिफिट है एक्चुअली, ये एडवांटेज है। कोई डिसएडवांटेज बता सकता है इसका क्या प्रॉब्लम है, इस इस टाइप की रिप्रेजेंटेशन में क्या प्रॉब्लम है? ये तो इसका एडवांटेज हो गया,
स्पेस।
हाँ ठीक है, ये हो गया इसके प्रॉस। कौन क्या है इसका? स्पेस की जो आपने बात की अभी, एक्चुअली क्या होगा, ये हर बार ओ वी स्क्वायर स्पेस लेगा, ठीक है। अब मान लीजिए आपके पास एक dense graph है, dense graph का मतलब समझते हैं हम, बहुत सारे टर्म्स आज डिस्कस कर रहे हैं तो ये आपको पता रहनी चाहिए कि हम क्या बात कर रहे हैं। कोई बता सकता है dense graph का क्या मतलब है?
A graph in which there are large number of edges.
Large number of edges. Large number का क्या मतलब होता है वैसे अगर देखा जाए इस graph के टर्म में?
So fully connected, like fully connected is a dense.
ठीक है, तो जो नंबर ऑफ एजेस हैं वो लगभग लगभग मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस के बराबर अगर हो जाए तो, जितनी मैक्सिमम हो सकती हैं।
Fully connected.
कोई बता सकता है मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस कितनी हो सकती है? हम्म,
सर V into V.
Maximum number of edges V जैसे, अच्छा चलो एक, एक काम करते हैं, जैसे हमारे पास ए या ए को हम फिलहाल ऐसे ही बता देते हैं जीरो वन और टू ये है, ठीक है। इसमें मैक्सिमम क्या होगा, अगर मैं जीरो को वन से कनेक्ट कर दूं, वन को टू से एंड टू को जीरो से, यही तो मैक्सिमम होगा, इससे ज्यादा तो नहीं हो सकती ना इसमें। सिमिलरली अगर ये graph वन है, एक graph टू की बात भी कर लेते हैं, जीरो वन और मे बी थ्री एंड टू, इसमें कैसे मैक्सिमम होगा, आपस में सारी कनेक्टेड होंगी, जैसे ये भी कनेक्टेड होगी और इसको मैं बाहर से कनेक्ट कर देता हूँ, ये कनेक्टेड हो गई। इसके अलावा कोई कनेक्शन बन सकता है क्या? इसके अलावा कोई नहीं बन सकता। तो अब इसमें वर्टिसेस कितनी है, इसमें वर्टेक्स है आपकी तीन, इसमें वर्टेक्स है आपकी चार, और इसमें एज कितनी है थ्री, और इसमें एज कितनी है six.
So v minus one factorial.
V minus, V minus क्या बोला बच्चे आपने, v minus
V minus one का factorial.
N का factorial
V minus one.
One, और इस पूरे का फैक्टोरियल बोल रहे हो आप।
Yes sir.
V minus one का फैक्टोरियल। तो अगर जैसे थ्री की बात करें तो थ्री के लिए हमारा क्या हो गया, ये टू फैक्टोरियल हो गया ना, तो ये तो ट्रू नहीं है।
हाँ सर।
अगर
यस सर।
हम्म ये तो सही नहीं है, oh, सॉरी, ये तो सही नहीं है बच्चे। हम्म कुछ और फॉर्मूला होना चाहिए। <clears throat> अच्छा, आपने परमुटेशन कॉम्बिनेशंस पढ़े होंगे कभी, तो आपने ये वाला क्वेश्चन पढ़ा है कि अगर मान लीजिए पार्टी में एन लोग हैं, ठीक है, और ये आपस में हाथ मिलाते हैं एक दूसरे से, सबको सबसे हाथ मिलाने हैं, तो maximum number of hand shakes कितने होते हैं?
ये पढ़ा है आपने?
Yes sir.
तो क्या होता है इसका answer? Maximum number of handshakes कितना आता है?
Sir n into n minus one by two.
N two n minus one by two, right. तो यहाँ पे भी वही हो रहा है अगर देखा जाए तो। जब हम फुली कनेक्टेड graph की बात करते हैं तो इसका मतलब भी वही है जो ये इस, इस क्वेश्चन में जो कैलकुलेशंस है हमारी नंबर ऑफ हैंडशेक्स में, ये ऊपर वाले में भी वही है। समझ रहे हो कैसे है कि नहीं है ऐसा बताओ? यही तो करने वाले हैं हम। देखो चाहे ये फर्स्ट वाला या सेकंड वाला graph हो या ये हैंडशेक वाली प्रॉब्लम हो, ये एक्चुअली कॉम्बिनेशन की प्रॉब्लम है। तो आपने मैथमेटिक्स पढ़ी होगी तो परमुटेशन कॉम्बिनेशन आपने पढ़े होंगे वहाँ पे। तो आपके पास एन नंबर ऑफ पीपल है, उसमें से आपको कोई भी दो पिक करने हैं एक वक्त में। या सिमिलरली अगर हम अपने graph की बात करें तो graph के केस में भी सेम ही है। आपके पास we number of edges हैं, आपको उनमें से कोई दो पिक करनी है एक टाइम पे। तो अगर आप इस फॉर्मूले को अप्लाई करें तो आपको पता चलेगा कि जो नंबर ऑफ एजेस होती हैं v into v minus one divide by two, ये आती हैं मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस। तो आपको ये ध्यान रखना है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि dense graph हम तभी कहेंगे जब इतनी एग्जैक्टली इतनी एजेस हो जाएं, ऐसा नहीं है। और ये क्वेश्चन आपको कहीं थ्योरी में भी काम आएगा। जैसे आपने देखा कि आपके पास n इक्वल टू थ्री था, तो three n into n minus one, three into two divide by two, तो आ गया थ्री। ऐसे सिमिलरली अगर आपके पास n इक्वल टू फोर होगा तो four into three by two आ गया सिक्स। तो आपके पास नंबर ऑफ एजेस कितनी भी हो सकती है। मान लीजिए नंबर ऑफ एजेस टेन है तो कितना, कितने एजेस आएंगे आपके maximum? Ten into nine divide by two, forty five. तो बस अब आपके लिए आसान है ये कैलकुलेट करना कि कितनी नंबर ऑफ एजेस होंगी एक graph के अंदर।
ये बात समझ में आ रही है बच्चों आपको?
Yes sir.
ठीक है, तो ये आपके लिए अब समझना आसान है कि कितने नंबर ऑफ एजेस हो सकती हैं। अब मान लीजिए आपका एक graph है जिसके अंदर दस एजेस हैं, ठीक है, और उसके अंदर अगर 45 एजेस हैं या तीन वाले के लिए तीन एजेस हैं या चार vertices वाले के लिए सिक्स वाले एजेस हैं, तो इन सारे लोग सारे ग्राफ्स को हम dense graph बोलेंगे, ये बात तो कंफर्म है, राइट। बट कोई जरूरी नहीं है कि इसमें तीन ही हो तभी इसको हम डेंस बोलेंगे, या इसमें छह हो तभी डेंस बोलेंगे, या 45 हो तभी डेंस बोलेंगे। मोस्ट ऑफ द टाइम ये कॉन्टेक्स्ट पे डिपेंड करता है, आप डिसाइड करते हैं कि कितने से ऊपर को, क्योंकि कोई फिक्स डेफिनेशन नहीं है। तो इसका मतलब है फॉर n equal to ten, मतलब जहां पे दस vertices हैं, इफ अगर नंबर ऑफ एजेस मान लीजिए फोर्टी भी है तब भी आप इसको डेंस बोल सकते हैं, राइट। तो दूसरी तरफ स्पार्स क्या हुआ फिर? स्पार्स ये हुआ कि जो नंबर ऑफ एजेस होंगी वो लेस होंगी। अब कितनी लेस होंगी ये एक डिस्कशन का विषय हो सकता है जब आप पर्टिकुलरली उस चीज को इम्प्लीमेंट कर रहे होंगे। लेकिन हम इस तरीके से भी डेंस और sparse graph को समझते हैं। जब हम dense graph की बात करते हैं तो most entries are one in adjacency matrix. जब हम स्पार्स की करते हैं तो मोस्टली क्या होंगी? जीरो, राइट। तो अब ये समझिए कि आपने एक sparse graph बनाया, राइट, जैसे जैसे वन या जीरो से स्टार्ट करते हैं, one two three four five six, ऐसे ही हमारी एजेस हैं, ये हमारी vertices हैं। और इसमें हम एक काम करते हैं, ऐसा एक graph बना लेते हैं। तो ये graph क्या लग रहा है आपको, कित ये sparse graph है या dense graph है?
Sir sparse.
ये sparse graph है, राइट। sparse graph है क्योंकि अगर आप इसका एक ऐसे मैट्रिक्स जैसा कुछ रिप्रेजेंटेशन करेंगे जैसे हमने यहाँ पे किया था, तो आप देखेंगे कि मोस्टली एंट्रीज इसकी जीरो होंगी, जीरो कैसे होंगी? क्योंकि अगर आप जीरो को देखें यहाँ पे तो ये दो से कनेक्टेड है, बाकी किसी से कनेक्टेड ही नहीं है, जबकि इसके पास पांच वर्टिसेस और हैं जिनसे ये कनेक्ट कर सकता था, बट ऐसा नहीं है। सिमिलरली वन के पास तीन कनेक्टेड है लेकिन फिर भी चार बचती हैं, और हर एक के साथ ऐसा ही है। थ्री के साथ देखा जाए तो सिर्फ वन ही कनेक्टेड है और कोई है ही नहीं कनेक्टेड। तो इस टाइप के graph को sparse graph कहेंगे। तो ऐसे में क्या होगा, जब आप इस टाइप के graph को Adjacency Matrix से रिप्रेजेंट करेंगे तो आपका स्पेस काफी ज्यादा वेस्टेज होगा। तो ये इसका ड्रॉबैक है, राइट। ड्रॉबैक हमने कहाँ पे लिखा था? हम्म, हम्म, ये स्पेस वाला पार्ट कि बहुत सारा स्पेस खाने वाला है। तो ऐसे के लिए बेटर रहेगा कि इस टाइप के ग्राफ्स को रिप्रेजेंट करने के लिए हम इस्तेमाल करें Adjacency List का, राइट।
Yes, sir.
Okay, अच्छा एक चीज और है इसमें, जैसे ये वाला हमारे पास graph है Adjacency Matrix वाला, अगर मुझे इसमें edge ऐड करनी है, अभी देखो आपने edge को रिमूव किया और edge को चेक किया कि वहां पे प्रेजेंट है कि नहीं और ऐड किया। अब मैं इसके बाद क्या करना चाहता हूँ, मैं एक वर्टेक्स को ऐड करना चाहता हूँ। इससे पहले शायद से मैंने edge बोला, edge नहीं बोलना चाहिए मुझे, मुझे ऐड करनी है वर्टेक्स। अगर वर्टेक्स ऐड करनी है तो कितना टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में ये काम हो जाएगा आपका, कौन बताएगा मुझे, बताओ जल्दी से।
The constant.
Constant, constant Vibhuti, constant तो नहीं होगा, और कौन बता सकता है? और कोई बच्चा? इतने सारे बच्चे बैठे हैं यहाँ, कुछ बाकी लोग बोलो।
Sir V E
हम्म,
vertex and edge.
Vertex and edge, vertex and edge किस आधार पे बोला आपने कि वर्टेक्स इंटू, मतलब आप ये बोलना चाहते हैं एक्चुअली वर्टेक्स इंटू edge ये बोलना चाहते हैं।
Sir लेकिन edge चेंज होता रहेगा हर वर्टेक्स के लिए।
पीयूसी हर वर्टेक्स के लिए चेंज होता रहेगा बोल रहे हो। ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वैसे सही नहीं है जो आप बता रहे हो ना। वीई किस बेसिस पे बोला वैसे आपने, वीई क्या रीजन है आपका वीई बोलने का?
सर जैसे अगर हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं तो सबसे पहले हम एक फॉर नोड जीरो हम अ, उसके पीछे सारे नोड वो ऐड करेंगे जिससे वो कनेक्टेड है।
हाँ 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 ठीक है।
और सेम प्रोसेस हम अ, सारे vertices के लिए करेंगे। तो अ, अगर लूप चलाएं तो एक लूप तो नोड सारे नोड को एक्सेस करने के लिए है और दूसरे लूप में हम अ, सारे number of word number of node connected to that node उसके लिए लूप चलाएँगे।
हम्म।
तो उस बेसिस पे मैंने बोला कि vertex v है और उसके पास वो ई नोड से कनेक्टेड है तब।
ओके। एक्चुअली देखो जैसे हमारा ई होता है ना, तो ई तो हमारा लगभग वी स्क्वायर के बराबर होता है जब हम dense graph की बात करते हैं, है ना। और वी भी बोल दिया तो आपने एक्चुअली जो बोला है उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो लगभग आपने वी क्यूब के बराबर बोल दिया इसको, है ना। जो ई होता है वो लगभग वी स्क्वायर के बराबर होता है, ये मैं आपको बता दूं पहले ही। वो हमने यहाँ पे अभी देखा भी था कहीं भी फॉर्मूला हमने जहाँ पे कैलकुलेट किया था, यहाँ पे देखो ये ये एजेस की तो बात कर रहे हैं, लगभग वी स्क्वायर के बराबर है मैक्सिमम वर्स्ट केस में। और वही वर्स्ट केस में आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि ई लगभग वी स्क्वायर के बराबर होता है। तो आपने जैसे ही वी ई बोला तो वी ई बोलने से आपका मतलब ये हो गया कि वी क्यूब हो गया वो, जो कि बहुत ज्यादा है, इतना भी नहीं लगेगा। तो आपको थोड़ा थोड़ा कुछ इसमें चेंज करना पड़ेगा। मैं किसी और बच्चे से पूछता हूँ।
Sir V plus E.
नहीं, मैं अब किसी और को मौका देता हूँ। मैं मौका देता हूँ प्रखर बंसल को। प्रखर बंसल बताइए। देखो सबको थोड़ा जरा इसमें कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा ना अपनी तरफ से कुछ बताने के लिए, नहीं तो अगर कुछ बच्चे शांति रहेंगे और कुछ बच्चे बोलते रहेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा आप लोग भी पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, या सिर्फ यहाँ पे बस मीटिंग अटेंड करके छोड़ के भाग गए। प्रखर बंसल, लगता है मीटिंग छोड़ के भाग गया बच्चा। शिवांगी रावत, शिवानी दियोली, शिवांश।
Yes sir.
हाँ शिवांश बोलो, अगर मुझे एक Adjacency Matrix में एक वर्टेक्स ऐड करनी है तो कितनी कॉम्प्लेक्सिटी होगी और क्यों?
सर इसका तो आइडिया नहीं है।
आइडिया तो पता है मुझे, आइडिया तुमने पढ़ा ही नहीं है, तुम कैसे होगा आइडिया? ये तो ब- मैं पूछ रहा हूँ आपसे कि आप आइडिया लगाओ अभी अभी जैसे हमने जो डिस्कस किया उसके बेसिस पे।
और कौन बताएगा? Suhani Arora.
Sir order V.
Order V क्यों बच्चे? ऑर्डर बी क्यों होगा?
और क्योंकि हमें मैट्रिक्स में एक कॉलम और एक रो ऐड करनी पड़ेगी तो वो टू we हो जाता है वैसे तो, मतलब अप्रोक्सीमेट, तो वो ऑर्डर we होगा।
ए हम्म हम्म। ओके, तो आप मुझे थोड़ा इम्प्लीमेंटेशन बता सकते हो कि आप जब आ, एक मैट्रिक्स में एक रो एंड एक कॉलम ऐड करते हैं तो किस तरीके से करते हैं?
सर हमारे पास नंबर ऑफ वर्टाइसेस जो पहले थे वो होगा ऑलरेडी, और अब हमें एक और ऐड करना तो प्लस वन होगा, तो हम वी एथ इंडेक्स पे, अ, एक कॉलम और एक रो ऐड कर सकते हैं मतलब।
ठीक है। हाँ, तो इम्प्लीमेंटेशन मैं पूछ रहा हूँ आपसे, ऐड कैसे करते हैं आप?
सर मतलब
कॉलम ऐड करने का कोई तरीका पता है आपको कि कॉलम ऐड हो जाए डायरेक्टली या रो ऐड हो जाए, ऐसा कोई तरीका पता है आपको?
सर अगर
हम्म
अगर हम वेक्टर से इम्प्लीमेंट करेंगे अपने एरे को तो उसमें हर एक रो में हम, जैसे वो डायनामिक होता है तो हम हर एक रो में एक एक्स्ट्रा एलिमेंट ऐड कर सकते हैं।
हम्म
और फिर
ओके, तो एक्चुअली आप इसको, आप बोल रहे हो कि आप इसको वेक्टर वेक्टर से इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, एरे से नहीं, एरे नहीं है आपके पास, आप वेक्टर की बात कर रही हैं।
करेंगे तो फिर हमें एक नई स्पेस एलोकेट करनी पड़ेगी उसको, और फिर सारे एलिमेंट्स को पहले उसमें कॉपी करेंगे एंड then उसमें तो काफी ज्यादा बढ़ जाएगी।
हम्म हम्म ठीक है, ओके गुड। तो अब ये देखो, इसको देखो, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है ये वाला जो केस है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, अगर नॉर्मल हम एरे की बात कर रहे हैं पहले, तो एरे के केस में आपको टाइम लगेगा इसमें बी स्क्वायर। मैं डिस्कस कर रहा हूँ आपसे, ऐसा क्यों? हमने बात की Adjacency Matrix की, Adjacency Matrix सिर्फ इतना ही लिख लेते हैं। ऐड अ वर्टेक्स। इनिशियली मान लीजिए आप, आपके पास थ्री वर्टेक्स है, राइट? तो जीरो वन एंड टू और जीरो वन एंड टू, ऐसा कुछ है आपके पास। तो एक एंट्री यहाँ पे, ऐसे यहाँ पे एंट्रीज और यहाँ पे एंट्रीज। अब मैं आपसे कह रहा हूँ कि ऐड वन वर्टेक्स, जैसे सुहानी ने अभी कहा कि हमें ऐड add one row और वन कॉलम, ये काम करना पड़ेगा हमें। यानी कि एक थर्ड यहाँ पे ऐड हो जाएगा और थर्ड यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो एंट्रीज एक दो तीन चार और एक दो तीन, इतनी एंट्रीज हमको ऐड करनी पड़ेंगी जो कि लगभग वर्टेक्स के ही बराबर है, राइट। क्योंकि पहले से तीन वर्टिसेस थी तो तीन और तीन छह और एक एक्स्ट्रा और ऐड करनी पड़ रही, तो हर बार एक एक्स्ट्रा रहेगी तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन अब इस चीज को समझो पहले ध्यान से, ध्यान से समझने वाली बात यह है कि मान लीजिए ये आपका एरे है या मैट्रिक्स है ए नाम से, तो क्या आप डायरेक्टली अगर ये देखो आप वेक्टर किस तरीके से काम करता है वो भी कुछ कर रहा होगा अंदर, ठीक है। तो हम तो अपने बेसिक इंप्लीमेंटेशन की बात करेंगे एरे की, राइट। तो एरे की इंप्लीमेंटेशन की बात करें, करेंगे हम, तो एरे में क्या होगा, ये आपकी मैट्रिक्स ऑलरेडी बनी हुई है। जब आपको इसमें एक रो या एक कॉलम ऐड करना है तो आप ए में तो ये काम नहीं कर पाएंगे। You need to create another array या another matrix of greater size. ये बात समझ में आ रही है सबको? और उसके बाद now copy old elements to newer one. तो इसीलिए आपको क्या करना पड़ रहा है, ये सारे के सारे एलिमेंट एक नए वाले में कॉपी करने पड़ रहे हैं, ये जितने पहले से बचे हुए हैं यहाँ पे, ये, ये वाले जीरो वन टू वाले। तो ये v के बराबर था, तो v into we यानी कि v square. तो इसीलिए जो आपको टाइम लग रहा है वो टाइम आपको लग रहा है ओ वी स्क्वायर। अगर आपने एक ऐसा मैट-, ऐसी मैट्रिक्स ले ली, देखो वे-, जैसे आप वेक्टर की बात कर रहे हैं तो वेक्टर ऑलरेडी एक ऐसा डायनेमिक data structure है जो आपके लिए ये काम कर देता है, ग्रो करता है, श्रिंक करता है, बट हो सकता है बैकएंड में वो यही काम कर रहा हो आपके लिए, राइट। जैसे आपने एक वेक्टर बनाया, जिन्होंने वेक्टर पढ़ा है उनको तो समझ में आ जाएगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा उनको मैं बता दूं कि वेक्टर क्या होता है। जैसे आपने एक एरे बनाया एन साइज का, तो ये बना होता है। अगर आप इसमें एक नंबर ऐड करते हैं तो अपने आप उसको बढ़ा लेता है आगे की तरफ, ठीक है। जितने नंबर ऐड करेंगे ये अपने आप को ग्रो करता रहेगा। बट ये समझो कि बैकएंड में ये किस तरीके से काम कर रहा होगा, इसने एक एरे बना रखा होगा और मोस्ट प्रॉब्ली ऐसा हो सकता है कि जब आप एक दूसरा एलिमेंट इसमें ऐड करना चाहते हैं तो ये क्या कर रहा होगा, एक नया एरे बना रहा होगा ठीक है, एक दो तीन चार पाँच मान लीजिए इसमें एलिमेंट है, तो ये एक नया एरे बना जिसमें पांच प्लस कुछ और एलिमेंट है जितना आप ऐड करना चाहते हैं, और इतना बड़ा एरे इसने नया बनाया, इन एलिमेंट्स को एक एक करके यहाँ से उठाया और कॉपी कर दिया। तो इसका मतलब ये वाला एलिमेंट यहाँ जाएगा, ये वाला एलिमेंट यहाँ जाएगा, इस तरीके से कॉपी करता रहेगा और फिर जो नए एलिमेंट होंगे यहाँ कॉपी कर देगा। तो टाइम तो पूरा ही लगा, टाइम कम थोड़ा ना लगा। तो इसीलिए हम ओ वी स्क्वायर की बात कर रहे हैं। अगर आपको ये टाइम कम करना है तो आप क्या कर सकते हैं, पहली बार में एक बड़ा, एक बड़ी मैट्रिक्स बना लीजिए पहले से ही। भले वो हम उसमें ये भी आर्ग्यू कर सकते हैं कि उसमें स्पेस ज़्यादा लगेगा और हमारा स्पेस वेस्टेज है, बट अगर आपको टाइम कम करना है तो उसके लिए आप जैसे अभी हमने तीन बाई तीन की एक मैट्रिक्स बनाई, तो आप पहले ही पाँच बाई पाँच की बना सकते हैं या छः बाई छः की बना सकते हैं। तो अगर आपको कुछ ऐड भी करना पड़ेगा तो आपको सिर्फ एंट्रीज ऐड करनी पड़ेंगी और उस केस में आपकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो सिर्फ ओ वी के बराबर होगी, तब ये ओ वी के बराबर आएगा। ये बात सबको समझ में आई बच्चों, जो भी हम डिस्कस कर रहे हैं?
Yes sir.
ठीक है, तो एक तो ये हो गया। दूसरी चीज हम डिस्कस करने वाले हैं, दूसरा वाला जो हमारा रिप्रेजेंटेशन का तरीका है, और दूसरा वाला रिप्रेजेंटेशन का तरीका हमारा क्या है, Adjacency List. तो जो हमने ऊपर पहले graph बनाया था उसी graph की बात करेंगे। तो उस graph में हमारे पास पांच vertices थी कोई, और उन पांच vertices को हमें Adjacency List में अब दिखाना है। तो Adjacency List एक्चुअली क्या करती है, Adjacency List में आपके पास जितनी भी vertices हैं उतना बड़ा आप एक एरे ले लेते हैं पहले, ठीक। तो मान लीजिए हमारे पास पांच vertices थी, तो हमने एक पांच साइज का एरे ले लिया। ऐसे वर्टिकल ले रहे हैं हम। वर्टिकल लेना क्यों ले रहे हैं ये मोस्ट प्रोबेबली आप जानते भी होंगे पहले से, अगर आपने इसके बारे में पढ़ा होगा। अगर नहीं पढ़ा है तो आप देख लीजिए। तो Adjacency List की बात कर रहे हैं तो हमारे पास ये पांच vertices हमारे पास हैं। इसको आप जीरो बोल सकते हैं, इसको वन, इसको टू, इसको थ्री एंड इसको फोर, जो कि graph में दिया हुआ है, ठीक है। तो जो ये साइज ऑफ एरे है ये है ओ वी के बराबर। अब इसके बाद हमें आगे क्या करना है, जीरो वाला graph किससे कनेक्टेड था, अगर आप ऊपर देखें तो आपको पता चलेगा कि जीरो वाला graph, जीरो वाली जो वर्टेक्स थी वो वन से कनेक्ट थी। यहाँ पे अगर देखें आप वन से कनेक्ट थी और फोर से कनेक्टेड थी। तो आपको क्या करना है, एक लिस्ट के बाद में एंट्रीज ऐड करनी है। तो वो एंट्रीज क्या होंगी, वन Adjacency List बन रही है। इसको आप देखो, जो अभी सुहानी बता रही थी कि वेक्टर से भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, या आप लिंक लिस्ट बना लीजिए, इस तरीके से भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो वन है, वन के बाद एक नया पॉइंटर यहाँ पे रहेगा और अगली जो हमारी नोड थी यहाँ पे फोर थी तो वो रहेगा, और उसके बाद आप यहाँ पे मे बी नल दिखा सकते हैं। सिमिलरली अगर हम बाकी vertices की बात करें तो अगर हम वन की बात करते हैं तो वन से कहाँ कहाँ जा रहा था हमारे पास, एक जीरो पे जा रहा था तो मैं जीरो ऐसे दिखा दूंगा, एक फोर पे जा रहा था फोर ऐसे दिखा दूंगा, टू पे जा रहा था तो टू दिखा देंगे, और उसके बाद थ्री पे जा रहा था वहां से, मतलब ये वन इन सबसे कनेक्टेड है, और उसके बाद फाइनली नल की तरफ। और ऐसे ही हम टू का दिखा देंगे, टू हमारा किस किस से कनेक्टेड था, अगर टू की बात करें हम तो टू हमारा वन और थ्री से कनेक्टेड है, यहाँ पे दिख रहा है। ऐसे ही ये सिमिलरली थ्री वाला टू से, थ्री से, नहीं सॉरी वन टू से और फोर से, इस तरीके से कनेक्टेड है। ये आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, आप वन एंड थ्री से इसको कर लेते हैं पहले, तो वन से, उसके बाद थ्री से, और फिर नल बना दीजिए। इसके बाद नल का मतलब है कि आगे अभी किसी से कनेक्टेड नहीं है। सिमिलरली थ्री वाला अगर हम कनेक्शन की बात करें तो वन से कनेक्टेड था, फोर से कनेक्टेड था, और उसके बाद टू से कनेक्टेड था, और फिर ये नल कर दीजिए। और सिमिलरली फोर को, फोर में भी हमारे पास तीन कनेक्शन थे, थ्री जीरो एंड वन, और फाइनली यहाँ पे नल। इसका मतलब अब यहाँ पे Adjacency List हमारी खत्म हो गई है। ठीक है, तो आपको इसका स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कोई बता सकता है कि कितना कितना स्पेस लगा हमें इसको इम्प्लीमेंट करने में?
Sir two E plus V.
Two E plus V, okay ठीक है। वी तो आपका ये हो गया जितने आपकी vertices हैं, और आप कह रहे हैं कि जैसे जीरो से वन पे कनेक्ट किया तो हमने एक यहाँ पे स्पेस लगा, और फिर वन से अगर जीरो कनेक्ट किया तो यहाँ पे स्पेस लगा, राइट?
Yes sir.
ठीक है, सब सहमत हैं इस बात से?
तो अगर आप इसको ऐसा लिख सकते हैं v plus E, क्योंकि टू ई ना लिखें तो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता ज्यादा। इस बात से तो कोई दिक्कत नहीं है किसी को, इस बात से कोई दिक्कत तो नहीं किसी को कि टू ई नहीं लिखा है यहाँ पे, क्योंकि हम कांस्टेंट रिमूव कर सकते हैं, राइट?
No sir.
Yes sir.
ठीक है, बट बेसिकली इस टाइप की जो Adjacency List की हम बात कर रहे हैं, ये हम कब रिप्रेजेंट करेंगे इसको इस तरीके से, जब हमारा graph स्पार्स होगा तब हमारे लिए बेटर है ये, ये काम करना। अदरवाइज हमारे पास Adjacency Matrix है, हम जब सब हैं तो उसमें कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट इस केस में हमको ध्यान रखना है कि अगर sparse graph है तो हम Adjacency List का यूज करें बजाय Adjacency Matrix के, आपका स्पेस थोड़ा बच जाएगा। ठीक है,
Yes sir.
आपको ये बता सकता है कि अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, ठीक है? अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि जो ई होता है ना लगभग ओ वी स्क्वायर के बराबर होता है, तो अगर इसको माना जाए तो ये तो v plus we square हो गया, ये तो और ज्यादा हो गया Adjacency Matrix से,
सर वी स्क्वायर तो dense graph में होता है ना, ये तो sparse graph के केस में हम लोग लिस्ट यूज करेंगे।
राइट। तो ये वाला जो केस है, ये वाला कब है, सॉरी हाँ ठीक है, ये वाला dense graph का केस है। इसका मतलब देखो, अब आपको ये चीज और भी समझ में आ गई होगी कि dense graph के केस में, dense graph के केस में यूज Adjacency Matrix. क्यों? क्योंकि Adjacency जो लिस्ट होगी will take more space, लेगी कि नहीं लेगी? क्योंकि ओ वी ओ वी स्क्वायर तो था ही, साथ में वो वी भी ऐड हो गया इसमें।
Yes sir.
और इसमें एक और खास बात है, आप देख रहे हो जैसे हम वो वी की बात कर रहे हैं तो ये नंबर तो देखो है ही यहाँ पे, वैल्यू तो है ही, साथ में ये पॉइंटर भी एक्चुअली ज्यादा, काफी ज्यादा ले रहा है ये, और सब में ये एक एक एंट्री एक्स्ट्रा होगी, होगी कि नहीं होगी, है ना?
Yes sir.
तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है। Adjacency Matrix के केस में तो आपको सिंपल एक नंबर रखना था जीरो वन, लेकिन यहाँ पे आपको साथ में एक पॉइंटर भी रखना है, तो वो आपका एक्स्ट्रा स्पेस लेता रहेगा हर जगह। ठीक है, अब जैसे हमने ऊपर वो काम किया था कि हम चेक कर रहे थे कोई एज है कि नहीं है, ऐड करना है वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें हमने की थी। तो मान लीजिए एक क्वेरी है और क्वेरी हमारे पास है।
हैज एज, और मैंने दो you we vertices पास किए, तो कोई मुझे बता सकता है कि कितनी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लगेगी इस वाले ऑपरेशन में कि एज है कि नहीं है? Adjacency Matrix में कितना इस पे हमको टाइम लगा था? अगर एज फाइंड आउट करनी है, कोई एज है कि नहीं है, कितना टाइम लगा था?
कांस्टेंट constant
कांस्टेंट टाइम लगा था, ठीक है। यहाँ पे कितना टाइम लग रहा है? कोई एज फाइंड आउट करनी है,
तो plus
V O V
जैसे हम्म ओ भी लग रहा है पक्का?
O E कह सकते हैं सर।
ओ ई कह सकते हो आप, ओ ई क्यों कहोगे आप ओ ई, ये बताओ।
सर हम वर्टेक्स किसी एक वर्टेक्स पे जाएँगे और उसके पीछे जितनी एज है वो वाली लिस्ट पे बारी बारी चेक करेंगे।
तो ये देखो आप जैसे point to vertex, point to vertex U, ठीक है। अगर vertex u पे जाना है आपको तो आप जीरो जीरो बोल रहा हूं मैं, ओ वन में पहुंच जाएंगे आप, राइट? पहुंचेंगे कि नहीं पहुंचेंगे?
Yes sir.
ये वाला जो देखो ये एरे है हमारे पास, राइट? तो इस एरे में अगर आपको किसी भी जगह पे जाना है तो किसी भी जगह पे जाने में तो टाइम आपको ओ वन लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उसके बाद आपको मूव करना पड़ेगा आगे की तरफ चेक करने के लिए। जैसे मुझे पता कर, मुझे ये पता करना है कि अगर मैं इसको देखूं, आ, u की वैल्यू, वैल्यू मान लीजिए टू है यहाँ पे और v की वैल्यू थ्री है, तो सबसे पहले आपको टू में जाना है, राइट, यहाँ पे। फिर आपको आगे यहाँ पे आगे मूव करते रहना है, कब तक? जब तक आपको थ्री नहीं मिल जाता। लेकिन वर्स्ट केस में आपको यहाँ नल तक जाना पड़ सकता है, है कि नहीं है? यस और नो?
Yes sir.
Yes sir.
जाना पड़ सकता है, राइट? आपको टू से थ्री में जाना, देखो टू तक तो आप ओ वन में पहुंच गए, कोई दिक्कत नहीं, पर थ्री तक जाने के लिए आपको मूवमेंट करनी पड़ रही है कुछ, तो जितनी वो मूवमेंट करनी पड़ रही है उतनी होगी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। अब आप मुझे बताओ कितनी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी?
तो order V.
Order V, order V किस आधार पे बोला आपने? क्या आपको लगता है कि जो हम मूव कर रहे हैं ये वी के बराबर होगा?
सर एक
Sir worst case में
वर्स्ट केस में वी के बराबर हो सकता है, क्यों? वर्स्ट केस बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही।
वो सारे नोड से कनेक्टेड है खुद को छोड़ के।
तो ओ वी के बराबर होगा वर्स्ट केस में। जैसे अगर एग्जाम्पल के तौर पे देखा जाए तो ये जीरो ये वन, ये मान लीजिए टू और ये थ्री है, तो ये जीरो इससे भी कनेक्टेड है, इससे भी कनेक्टेड है और इससे भी कनेक्टेड है, सपोज ऐसा है। तो फिर जीरो जहाँ पे होगा उसके कॉरस्पॉन्डिंग, ये तो जीरो मान लीजिए ये एरे है हमारा, तो यहाँ पे वन होगा, यहाँ पे टू होगा, यहाँ पे थ्री होगा एंड सो ऑन। और यहाँ पे सॉरी यहाँ पे हाँ ठीक है चलो कोई नहीं, पॉइंटर है हमारा, और मैं यहाँ पे इसको एक नल से जोड़ देता हूँ। तो अब यहाँ पे तीन ये जो vertices है तीनों को इसको अगर जीरो से और थ्री को चेक करना है कि एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है, तो पहले जीरो पे गया, चलो जीरो पे तो बहुत जल्दी चला गया, लेकिन यहाँ पे आना पड़ा, यहाँ पे आना पड़ा, यहाँ पे आना पड़ा, फिर जाके इसको पता चला कि एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। और मान लीजिए अगर नहीं भी करता है तब भी लास्ट तक तो जाना ही पड़ेगा ना। तो इसीलिए आपका जवाब बिल्कुल सही है कि ओवी टाइम लगेगा हमको, राइट। अगर कोई एज हमको ऐड करनी है, अगली अगली क्वेरी है, या remove edge in adjacency list, लगभग दोनों में सेम टाइम लगेगा हमारा। तो मुझे बता सकता है कोई कितना टाइम लगेगा?
O V.
O V, hmm, O V, और कोई, और कोई बताना चाहता है? ये पीयूष, पीयूष हो ना आप?
Yes sir.
Okay, तो आपने बोला है कि अगर हमको एज ऐड करनी है या रिमूव करनी है तो ओवी टाइम लगेगा, ठीक है,
वर्स्ट केस में।
वर्स्ट केस में, ठीक है। और कोई कुछ बताना चाहता है? अगर किसी को कुछ और लग रहा हो, इन्होंने ओवी बोला है, दोनों केस में बोला ना आपने,
Yes sir.
ठीक है, एज का एडिशन और एज का डिलीशन, तो आपने ओवी बोला है, ठीक है। और कोई कुछ बोलना चाहता है?
सर वर्स्ट केस में ओवी ही होगा।
वर्स्ट केस में ओवी होगा, ओके।
सब सहमत हैं इस बात से या किसी को कोई और जवाब देना है? अगर एज ऐड करनी है हमें तो एज ऐड करने के लिए क्या करना पड़ेगा? देखो जैसे मुझे यहाँ पे अगर मैं इस graph की बात करूँ पर्टिकुलरली, तो यहाँ पे मेरे पास 0 1 2 3 4 है, और या <clears throat> मैं ऊपर ही जाता हूँ, मुझे सिर्फ एज ऐड करनी है, कोई vertices तो करनी नहीं है। ये वाला graph है, वेयर इज graph, ये वाला graph है। अगर मुझे 0 से लेके और 3 में ऐड करना है ऐसा कुछ, तो अब मुझे ये बताओ Adjacency List में कहाँ कहाँ पे चेंज करना पड़ेगा 0 से 3 के बीच में। ये आपका बना हुआ है, अब बताओ यहाँ पे क्या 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 करना पड़ेगा हमें। क्षितिज भारद्वाज, वरुण पाठक, विभूति,
Yes sir.
बताइए, क्वेश्चन सुना आपने? हमें 0 से लेके 3 में एक एज ऐड करनी है, तो यहाँ पे कहाँ कहाँ पे चेंज करना पड़ेगा बोलो। गलत सही जो भी है वो बोल दो, घबरा क्यों रहे हो?
सर।
हम्म, बोलो।
सर जो फर्स्ट वाला है जहाँ पे जीरो लिखा है, zero two one and one two four, उसके आगे फोर टू नल है, तो उसकी जगह यहाँ पे थ्री आना चाहिए, फिर उसके बाद आना चाहिए नल।
हम्म, ठीक है, तो इसका मतलब आपने एक vertex पकड़ी और यहाँ तक आगे ट्रेवर्स किया, तो ओवी का टाइम तो आपको यहाँ पे लग गया, राइट?
Yes sir.
और बताओ, और कुछ करना पड़ेगा क्या?
सर फिर थ्री वाले में भी ऐड करना पड़ेगा।
हम्म,
थ्री थ्री के आगे जो एज है उसमें भी ज़ीरो के लिए ऐड करना पड़ेगा।
बिल्कुल सही बात। आपने जीरो से ऐसे ट्रेवर्स किया और यहाँ पे ऐड कर दिया, लेकिन आपको साथ में, सॉरी, लेकिन आपको साथ में यहाँ पे ऐड करने के बाद इस लाइन में भी तो ऐड करना पड़ेगा इस चीज को, इन दोनों जगह पे ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे भी आपको यहाँ लास्ट तक जाना है और यहाँ पे ऐड करना है उस चीज को, राइट। तो आपका दोनों में बराबर ही टाइम लगा ओबी, मतलब दो बार करना पड़ा आपको, लेकिन टू तो कांस्टेंट है ना।
Yes sir.
और अगर रिमूव करना है, हाँ बोलो बोलो बोलो।
उसमें सर सर हम इसे ऑर्डर वन में भी तो कर सकते हैं अगर हम अ, मतलब ट्रेवर्स करके लास्ट में इंसर्ट करने की जगह हम अ, मतलब प्लेस पे इंसर्ट कर दें तो हमें ऑर्डर वन लगेगा।
हम्म हम्म। हाँ बिल्कुल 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 सही कहा आपने। तो ये वाला केस अभी मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, बल्कि आपने सही याद दिलाया। जब एज ऐड करने की बात कर रहे हैं हम, ऐड वर्टेक्स या as entry to the end of list, right. तो अगर entry to the end of the list करनी है तो उस केस में ओवी हो गया, बट ये आपने बिल्कुल सही बात बोली और रिमाइंड भी करवाई, ऐड इन द बिगनिंग, तो इसमें आपका ओ वन टाइम लग जाएगा, ठीक है, क्योंकि पहले ऐड करना है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो अब मैंने ये लिख दिया, मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। तो दोनों में अलग-अलग टाइम लग रहा है एक्चुअली। तो ऐड एज के केस में अगर बेस्ट केस की बात करें तो वो वन टाइम लगेगा, अगर रिमूव की बात करें तो रिमूव में कितना टाइम लगेगा, वो वन में हो जाएगा क्या?
नहीं सर रिमूव में ओ वी ही लगेगा क्योंकि वो ऑलरेडी किसी प्लेस पे होगा तो वहां तक तो ट्रेवर्स करना ही पड़ेगा।
वेरी गुड। तो एक्चुअली क्या है कि जब वहां पे ऑलरेडी कोई एंट्री पड़ी हुई है तो हो सकता है उसको हटाने के लिए आपको लास्ट तक जाना पड़े, और जब आपको लास्ट तक जाना पड़ेगा, जैसे यहाँ पे फोर पे आपको ये वन वाला रिमूव करना है तो एंड तक जाना पड़ेगा, और वन पे अगर फोर है तो यहाँ पे जाना पड़ रहा है, हो सकता है ये एंड में भी हो सकता है, तो इस केस में ओवी ही लगेगा। वेरी गुड।
एक और क्वेरी इसमें, जैसे ऐड एज का किया हमने, तो ऐड अगर कोई वर्टेक्स करनी है या अगर हमको कोई रिमूव वर्टेक्स करनी है Adjacency List से, तो इसमें कितना टाइम लगने वाला है? बताओ जल्दी से, बोलो बच्चे, कौन बताएगा?
सर ऐड वर्टेक्स में तो कांस्टेंट टाइम में ऐड हो सकता है।
कांस्टेंट टाइम में ऐड हो सकता है, ऐसा क्यों?
सर क्योंकि अगर हम किसी भी एलिमेंट को डायरेक्ट एक्सेस कर पा रहे हैं तो फिर डायरेक्ट लास्ट में एक्सेस करके उसके बाद एक इंसर्ट कर देंगे एलिमेंट।
हम्म, चलो ठीक है।
और सर रिमूव
हम्म, अब रिमूव का बताओ।
सर रिमूव ज़्यादा टाइम लगेगा, मतलब हमें एक वर्टेक्स अगर हमने डिलीट कर दी तो हमें कि वहाँ से कोई एज तो नहीं जा रही थी, तो फिर हमें एजेस के जो भी लिंक लिस्ट थे उस वहाँ पे सब में ट्रेवर्स करके उनको करना पड़ेगा।
हम्म, हम्म, तो कितना टाइम लगा?
अ, सर उसमें order V square.
We square, we square क्यों लगा बच्चे? और कोई बता सकता है?
सर क्योंकि हमें की सारी लिस्ट में डिलीट करना पड़ेगा,
हम्म,
तो फिर मतलब सबको ट्रेवर्स करना पड़ेगा ना।
हाँ, ये आप, आपका लॉजिक बिल्कुल सही है, लेकिन आप कॉम्प्लेक्सिटी में थोड़ा गड़बड़ कर रही हैं। और कोई बता सकता है? कोई और बच्चा बताएगा? कोई और बच्चा इसका जवाब देना चाहता है? इस सुहानी ने जो बोला, सुहानी आपने बोला नहीं?
Yes sir.
ठीक है, और कोई बच्चा है जो इसका जवाब देना चाहे?
सर ऑर्डर ई लगेगा क्या? मतलब
हम्म, कॉम्प्लेक्सिटी में भी गड़बड़ है। सुबांग आप बताएंगे? सुबांग सिंगल कोई चैट में लगता है कुछ लिख रहा है। थ्री जीरो वन वर्टेक्स की लिस्ट में एंड में थ्री, ये कब का मैसेज है? ये तो छह मिनट पहले का है यार, ये नया बताओ आप।
क्या लग रहा है आपको कि कितना टाइम लगेगा ये रिमूव वर्टेक्स में? जैसे कोई वर्टेक्स रिमूव करनी है इससे इससे बताओ, जैसे मुझे फोर रिमूव करना है तो पहले तो यहाँ देख लो, मैं आपको थोड़ा हिंट दे देता हूँ इसके लिए। वैसे सुहानी ने बोला सही है बट कुछ गड़बड़ है छोटी मोटी, उसको सही करना है। जैसे मुझे फोर रिमूव करना है सपोज, यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा और यहाँ पे तो कहीं नहीं है बट यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा, यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा और यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा। अब बताओ फिर से कितनी एंट्रीज है हमारे पास पूरी लिंक इस लिस्ट में? इस पूरी लिंक Adjacency List में कितनी एंट्रीज है हमारे पास? Payal Kumari, V plus two E, V plus two E. Shubhank कैसे? माइक ऑन कर दो तब बोलो यार, मुझे चेक करना पड़ रहा है चैट को बार बार। माइक इशू, सबका माइक इशू हो रहा है क्या? शिवांगी रावत, मयंक बालियान, लगता है मोस्टली लोग आराम फरमा रहे हैं अपनी मीटिंग ज्वाइन करने के बाद। ऐसा नहीं करना है आप लोगों को, आपका लॉस होगा इसमें। <clears throat> ये चीज देखो, वी प्लस टू ई बोला है शुभांग ने और सुहानी ने V square and V plus something और कुछ भी बोला था। ये चीज देखो, हमारे पास जो स्पेस है ना टोटल वी प्लस ई है एक्चुअली, या वी प्लस टू ई भी बोल सकते हो आप, जो शुभांक ने बोला है, बट हम टू को नेग्लेक्ट कर देंगे। वैसे वी प्लस टू ई भी गलत आंसर नहीं है, बट जो राइट आंसर है वो हम वी प्लस ई ही लिखेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि आपके पास वी वर्टिसेस हैं और वी में आपको ये ई एजेस की बात हो, यस, मतलब ये वी है actually, V plus E space है हमारे पास पूरा का पूरा। तो इन सबको देखना पड़ेगा और इन सबको देखना पड़ेगा। तो कुल मिला के ये समझ लीजिए कि पूरी Adjacency List को ट्रैक करना ही पड़ेगा हर हालत में, क्योंकि सिर्फ यहाँ से रिमूव करके काम नहीं चलेगा। हमें इस बात का डाउट है कि कहीं इसके साथ कनेक्टेड तो नहीं थी ये वर्टेक्स, या इसके साथ, या इसके साथ, या इसके साथ, या इसके साथ। और हर एक में जहाँ पे हम चेक करेंगे वो उनके एंड में कहीं भी हो सकती है। जैसे फोर तो हमको थर्ड नंबर पे मिला यहाँ पे, लेकिन ये एंड में भी हो सकता है। तो इसका मतलब हमको ये पूरा स्पेस ट्रैक करना पड़ रहा है, और इस कारण इसकी जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी है वो, सॉरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वो वी प्लस ई है।
तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो कुल मिला के अभी के लिए आप फिलहाल ऐसा करना, जैसे <clears throat> एक तो हमारे पास Adjacency List हो गई और एक हमारे पास Adjacency Matrix हो गई। ये हमारे पास दो रिप्रेजेंटेशन के तरीके हैं और दोनों रिप्रेजेंटेशन के तरीके में हमारे पास वर्टेक्स एडिशन की हमने बात की, वर्टेक्स डिलीशन की बात की और एज एडिशन की बात की और एज डिलीशन की बात की। तो इनकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हम यहाँ पे लिख लेते हैं एक करके। Adjacency List का अभी अभी हमने किया है तो ओ वन और डिलीशन का ओ वी प्लस ई। अगर एज की बात करें तो एज एडिशन जो हमारा था वो वन में था और एज डिलीशन का क्योंकि हमको लास्ट तक जाना पड़ रहा है तो ओ वी था। Adjacency Matrix में क्या होगा हमारा वर्टेक्स को अगर हमें ऐड करना है तो उसकी भी हमने दो आंसर देखे थे एक्चुअली। एक तो ओ वी था जब हमने स्पेस को इस तरीके से किया हुआ है कि हम सिर्फ एक रो और कॉलम ऐड करना पड़ रहा है। अदरवाइज अगर हम एरे को इम्प्लीमेंट करेंगे तो ओ वी स्क्वायर, अगर नॉर्मल एरे हम कर रहे हैं, अगर उसको हमने बड़ा साइज ऑलरेडी नहीं लिया हुआ है तो ओ वी स्क्वायर हो जाएगा। अगर हमको वर्टेक्स डिलीट करनी है तो सेम ही काम करना पड़ेगा हमको, जैसे हमने एक्सपेंड किया वैसे ही कम भी करना पड़ेगा, तो इसमें भी सेम ही आर्गुमेंट चलेगा, ये भी ओ वी या ओ वी स्क्वायर होगा, राइट। ये बात समझ में आ रही है बच्चों आपको, या कोई डाउट है इसमें? कोई गलत तो नहीं? देखो जरा, अगर हमें वर्टेक्स डिलीट करनी है Adjacency Matrix में तो यही होगा। इसमें एज डिलीट करना और ऐड करना बहुत ही आसान था, ओ वन में हो जाता था हमारा दोनों काम। ये सही?
एक्सक्यूज मी सर.
हाँ बोलो।
सर ये वर्टेक्स रिमूव करने के लिए ऑर्डर वी प्लस ई वाला जो है सर ये समझ नहीं आया, एक बार आप दोबारा बता दीजिए।
ये वाला?
हाँ सर, वी प्लस ई लिस्ट वाला।
ठीक है ठीक है, मैं बताता हूँ। Adjacency Matrix वाला ठीक है, ये बताओ पहले। Adjacency Matrix में कोई दिक्कत नहीं है?
नहीं सर।
ठीक है।
तो इस चीज को समझो पहले, जब हम इसमें से रिमूव कर रहे हैं तो रिमूव करने के लिए मान लीजिए मुझे फोर को रिमूव करना है, एक वर्टेक्स रिमूव कर रहा हूँ, राइट। तो ये फोर तो यहाँ से मैंने रिमूव कर दिया, अगर ऐड करना होता तो सिर्फ यहाँ पे ऐड करना होता और कुछ नहीं करना होता। बट रिमूव करने के केस में यहाँ पे रिमूव करने के बाद मुझे ये भी ध्यान रखना है कि कहीं और जगह ये वर्टेक्स कनेक्टेड तो थी पहले से, जहां जहां ये वर्टेक्स कनेक्टेड थी मुझे वहां हर जगह से हटानी पड़ेगी। और ये वर्टेक्स कहाँ कहाँ कनेक्टेड है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे कनेक्टेड है, इस वन से भी कनेक्टेड है, थ्री से भी कनेक्टेड है, तो मतलब काफी जगह से कनेक्टेड है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जैसे मैं सबसे पहले जीरो पे जाऊंगा और जीरो से आगे ट्रेवर्स करता हुआ इसको हटाऊंगा यहाँ से फोर को, फिर वन पे जाऊंगा, जहां पे मुझे फोर मिलेगा वहां से हटाऊंगा, फिर मैं टू पे जाऊंगा, पूरा एंड तक जाऊंगा, मैं देखूंगा यहाँ पे तो कनेक्टेड ही नहीं था तो कोई दिक्कत नहीं, मैं नीचे आ जाऊंगा। फिर थ्री पे जाऊंगा, फिर ऐसे आगे बढ़ता रहूंगा, फोर पे आया इसको भी हटा दूंगा, फोर पे आके तो फोर को हटा ही दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो बात समझ में आ रही है आपको क्या हो रहा है? हमको ये पूरा का पूरा ये जो एरे यहाँ पे बना हुआ है ओ वी स्पेस वाला, ये तो ट्रेवर्स करना ही पड़ रहा है, साथ में ये पूरा ट्रेवर्स करना पड़ रहा है, जो इसके साथ एजेस या हम यहाँ पे कहें कि वर्टिसेस जो कनेक्टेड है वो सारी भी ट्रेवर्स करनी पड़ रही है। तो पूरा जो स्पेस है इसका वो ओ वी प्लस ई है, मतलब इतनी एंट्रीज हैं यहाँ पे, और इतनी एंट्रीज का मतलब ये है कि इतना टाइम भी लगाना पड़ेगा आपको इस पूरे graph को ट्रेवर्स करने में। तो इसीलिए हमारा जो टाइम है वो वी प्लस ई आया।
सर अगर पूरा स्पेस we plus ई है तो इसका मतलब जब वर्स्ट केस होगा तभी ये वी प्लस ई होगा ना?
हाँ, वो हम तो वर्स्ट केस की बात करते हैं, तभी तो हमने ओ लिखा है यहाँ पे, ये देखो ना, ओ तो मतलब ही वर्स्ट केस है। ऐसा भी हो सकता है ना, देखो एक ऐसा graph है मान लीजिए कि आपको मैं और थोड़ा एग्जांपल देता हूँ, देखो जैसे, जैसे जीरो रिमूव करना है मुझे, जीरो रिमूव करना है, हाँ लेकिन एक चीज और गड़बड़ है ना, आ, किस तरीके से देखो, जैसे जीरो रिमूव करना है तो जीरो रिमूव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, मैं जीरो पे गया और मैंने इसको रिमूव कर दिया, अब मैं वन पे गया, मुझे यहाँ से हर जगह से जीरो रिमूव करना है, तो मुझे पहले वाले में जीरो मिला, मैंने रिमूव कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है।
यस।
इस सेकंड वाले में मुझे जीरो नहीं मिला, अगर यहाँ फर्स्ट यहाँ पे जीरो होता फर्स्ट एंट्री तो मैं इसको रिमूव कर देता, आपका टाइम बच जाता, कोई दिक्कत, आपको आगे नहीं जाना पड़ता। अगर थ्री के साथ भी जीरो कनेक्टेड होता फिर मुझे आगे नहीं जाना पड़ता, यहीं पे मिल जाता। और फोर के साथ भी कनेक्टेड होता तो मैं भी यहीं पे मिल जाता, या मैंने उसको एंट्री में कहाँ पे रखा है उसके उस पर डिपेंड करता है। लेकिन आप देखो इन दोनों में कनेक्टेड नहीं है टू एंड थ्री में, तो इसको हर बार यहाँ नल तक जाना ही पड़ेगा। तो एंट्री होते हुए ना नहीं होते हुए भी इसको टाइम तो लग ही गया ना उतना, भले टाइम वर्स्ट केस में हर बार कोई जरूरी नहीं कितना टाइम लगे, लेकिन ये हम मैक्सिमम टाइम जो हम देखते हैं कॉम्प्लेक्सिटी, वो वर्स्ट केस की ही कॉम्प्लेक्सिटी देखते हैं, इसीलिए ओ वी प्लस ई लिखा हमने,
ओके सर.
ठीक है। और कोई डाउट किसी को, और कोई बच्चा कुछ पूछना चाहता है इस पूरे अभी तक डिस्कशन में जो आज हमारा हुआ, अगर कोई पूछना चाहता है तो पूछिए, अदरवाइज फिर मैं आपको एक छोटा सा क्वेश्चन देता हूँ और वो क्वेश्चन करना है आपको।
Excuse me sir.
हाँ जी बोलो बच्चे।
सर जो मैट्रिक्स वाले केस में uh, जो डिलीशन ऑफ वर्टेक्स के लिए ऑर्डर we वाला केस है
हम्म हम्म
uh, तो सर उसमें वो अगर जैसे कोई वर्टेक्स ऐसी है जो कि एंड में ना होके मिडल में है तो सर वो तो मिडल वाली कोई रो और कोई कॉलम डिलीट हो जाएगा।
हम्म हम्म। अच्छा मिडिल, आप कह रहे हो कि अगर कोई मिडिल वाली, अच्छा ठीक है, जैसे इस एग्जांपल को देखते हैं ऊपर वाला, जैसे आप कह रहे हो कि ये वाली जो, ये वाला जो graph है, या ऐसा करता हूँ मैं आपको graph ही दिखाता हूँ डायरेक्ट, वहाँ पे आप आसानी से बता पाएंगे।
सर जैसे सर
जैसे ये वाला graph है तो आप क्या बोल रहे हो, जैसे किसको रिमूव करें अगर हम वन को?
हाँ सर जैसे वन को रिमूव करेंगे और वो मैट्रिक्स में जीरो वन टू थ्री था तो वो वन जो है वो सेकंड कॉलम हो गया और सेकंड रो हो गया।
हम्म हम्म मतलब आप कह रहे हैं कि ये वाला है ना और ये वाला,
ये
ठीक है, ओके ठीक है, हाँ
केस में जब हम नेक्स्ट कोई वर्टेक्स जैसे इंसर्ट करते हैं तो फिर हमें उसमें सर्च भी करना पड़ेगा कि अगर कोई बीच में रो या कॉलम खाली हो तो वहां पे हम लोग इंसर्ट करते हैं।
हम्म हम्म, नहीं, फिर से अपना क्वेश्चन बताइए मुझे एक बार, क्लियर नहीं हुआ ये क्वेश्चन। आप कह रहे हैं कि जैसे ये ये आप वन डिलीट करना चाह रहे हैं इस वन को अभी जो ये वन यहाँ पे है, अच्छा आप ठीक है, तो आप कह रहे हैं अगर वन को डिलीट करना पड़ेगा तो आपको फिर ये स्पेस इधर उधर करना पड़ेगा, ऐसे कह रहे हो ना?
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Okay हम्म, हम्म, तो फिर आपको ये बाकी के जो है ना शिफ्ट करने पड़ेंगे फिर, फिर उतना ही स्पेस उतना ही टाइम खा जाएंगे आपका ये।
Yes sir तो सर वो we square ही हो जाएगा मतलब।
हम्म, वो भी स्क्वायर ही हो जाएगा बिल्कुल। ऑल्दो इम्प्लीमेंटेशन पे डिपेंड करता है बट स्टिल है ना, ये लगभग we square ही रहेगा, डिलीट करना भी और ऐड करना भी। बल्कि एक काम, बल्कि सही कह रहे हो आप, मुझे एक चीज यहाँ पे मॉडिफाई करनी पड़ेगी अभी इस हिसाब से, वो भी तो होगा ही नहीं फिर इस केस में कभी भी, है ना।
Yes sir.
ये तो हर केस में फिर we square ही होगा, वो भी नहीं होगा इसमें। ऐड में इसलिए हो गया था क्योंकि हमको, हम एक एंड में रो ऐड कर सकते हैं और डिलीट कर सकते हैं, बट डिलीट के केस में आपने सही पॉइंट उठाया कि बीच में अगर हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी।
सर हम इसे मे बी ऐसे कर सकते हैं कि हम जब ऐड करें तो हम पहले एक बार सर्च कर लें कि कोई कॉलम मतलब बीच में खाली तो नहीं था, पर फिर उसको मेंटेन करना एंड फिर से
हाँ, मैं उसको मैं उसको मेंटेन करना डिफिकल्ट है बच्चे, ऐसा नहीं कर सकते ना, क्योंकि हमें इंडेक्सेस का भी तो ध्यान रखना है।
Yes,
ठीक है, तो वो वो पॉसिबल नहीं है।
okay sir.
ठीक है, तो एक तो ये हो गया। अब आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है, आप लोगों को ये काम करना है। आप ऐसा कर सकते हैं, अभी मैं आपको इसी सिखाना चाहता हूँ कि आपको इम्प्लीमेंट कैसे करना है। तो आप एक Facebook का डेटा ले सकते हैं। Facebook का डेटा लेने का मतलब ये है, आप जैसे जो आपके फ्रेंड्स हैं, जैसे आपके मान लीजिए टेन फ्रेंड्स हैं, ठीक है, या ऐसा करते हैं टेन फ्रेंड्स की बजाय कुछ और करते हैं। आपको एक रिकॉर्ड लेना है सब स्टूडेंट्स का अपनी क्लास के। ये मैं कह रहा हूँ कि अपनी क्लास के स्टूडेंट को लेना है, लेकिन आप क्या कर सकते हो, जब हम graph की बात कर रहे हैं, मेरा मकसद आपको graph सिखाना है। तो जैसे आपके जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, मान लीजिए सिक्सटी हैं, राइट। तो आपको क्या करना है, एक ऐसा डेटा जनरेट करना है जैसे जो जीरोथ स्टूडेंट है उसके फ्रेंड कौन-कौन है, जैसे वन उसका फ्रेंड है, फाइव उसका फ्रेंड है, सेवन उसका फ्रेंड है, नाइन उसका फ्रेंड है, ये है। आप ऐसी एक सीएसवी फाइल बना सकते हैं, कॉमा सेपरेटेड फाइल, राइट, या कॉमा सेपरेटेड वैल्यू जिसको कहते हैं, बट इस टाइप की फाइल को आप सीएसवी फाइल बोलते हैं। ऐसे आपने फर्स्ट फ्रेंड के लिए बनाया कि इसके कौन-कौन फ्रेंड है, मान लीजिए इसका सिक्स फ्रेंड है, सेवन फ्रेंड है, नाइन फ्रेंड है, इलेवन फ्रेंड है, इस तरीके से। या सिक्सटी स्टूडेंट है, तो ऐसे ऐसे करके हम फिफ्टी नाइन तक पहुंचेंगे। और इससे हमको पता चला कि जीरो इसका फ्रेंड है, सेवन इसका फ्रेंड है, ट्वेल्व इसका फ्रेंड है, एंड सो ऑन। तो ऐसी एक लिस्ट बनी होगी कि कौन किसका फ्रेंड है। ये काम आपको Facebook का सबकी प्रोफाइल चेक करके देखने की जरूरत नहीं है। आप क्या कर सकते हैं, generate sample data, sample data generate कर सकते हैं आप ऐसा।
बताओ बच्चों, कर सकते हो सैंपल डेटा ऐसा जनरेट? चाहे 60 की जगह मान लीजिए आपने 60 ना ले, मे बी 10 स्टूडेंट के लिए ले सकते हैं आप। डेटा कैसे जनरेट करना है, एक्चुअली मैट्रिक्स ही तो बनानी है आपको एक तरीके से ये, है ना, या कुछ रैंडम नंबर ही तो जनरेट करना है आपको कि 0 से लेके 59 तक या 0 से लेके 9 तक, और उनके आगे क्या क्या वैल्यू जानी चाहिए। तो रैंडमली आपने ले लिया, जैसे 1 आ गया, फिर 5 आ गया, फिर 7 आ गया, फिर 9 आ गया। तो आपको इनको ऐसे एक फाइल में सेव करना है पहले तो, फिर read that file and create adjacency list and matrix of data generated. तो अभी तो मैं आपको 10 के लिए कह रहा हूँ या 60 के लिए कह रहा हूँ, लेकिन आपको जनरलाइज करना है इस चीज को। फॉर एन स्टूडेंट्स, वो एन कुछ भी हो सकता है। तो उसके लिए आपको एक ऐसे एक सीएसवी की फाइल बना के रखनी है ताकि आप इसी को बार-बार रीड करते रहो। एक बार आपने ये जनरेट कर दी, उसके बाद उसी को रीड करना है आपको। आप यूजर से पूछेंगे कि आप Adjacency List इसका रिप्रेजेंटेशन चाहते हैं या मैट्रिक्स चाहते हैं। जब आपने दोनों काम कर दिया तो आपको अब अब ऑपरेशंस कौन से, एडिशन एंड डिलीशन। और एडिशन और डिलीशन किसका, vertices का और एजेस का। तो आपको ये फाइंड आउट करना है कि कितना टाइम लगा Adjacency List के इन ऑपरेशंस में और Adjacency Matrix के इन ऑपरेशन में कितना टाइम लग रहा है। जो हम यहाँ कॉम्प्लेक्सिटी की बात कर रहे हैं, क्या वो आ, ये फॉलो कर पा रहे हैं?
या नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, ये कॉम्प्लेक्सिटी फॉलो हो रही है कि नहीं हो रही, ये आपको फाइंड आउट करना है। दूसरा, इसके बाद जब आप ये काम कर लेंगे, तो एक लंबा सा असाइनमेंट है आपके लिए। आपको क्या करना है, आपको ये पता करना है, जैसे एक फंक्शन बनाना है आर म्यूचुअल फ्रेंड्स या आर म्यूचुअल फ्रेंड नहीं, लिस्ट म्यूचुअल फ्रेंड। तो आपने ए पास किया और बी पास किया, तो ये क्या करेगा, return mutual friends of A and B. कर सकते हैं काम, आप कोई भी रिप्रेजेंटेशन यूज कर सकते हैं ये काम करने के लिए। आप देख लेना किसमें आपको बेटर पड़ रहा है, या दोनों तरीके से भी करके आप इसका टाइम कंपेयर कर सकते हैं कि म्यूचुअल फ्रेंड फाइंड आउट करने में किसमें ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो ये क्लियर है सबको? कोई डाउट है तो बताइए इसमें जो अभी तक हमने देखा है। Clear everyone?
Yes sir.
चलो ठीक है, अगर आप सबको क्लियर है तो मेरे ख्याल से काफ़ी है। अगर कोई क्वेश्चन पूछना है तो पूछ लीजिए, अदरवाइज हम ये क्लास एंड करते हैं आज की। और ये सब अगर आपने समझ लिया तो बहुत अच्छी बात है। जब हम नेक्स्ट टाइम मिलेंगे तो आप ट्राई करना कि ये क्वेश्चंस आपने किए हों और ये चीज़ें आपने पढ़ी हों जो मैं यहाँ दिखा रहा हूँ आपको। ठीक है, चलो ठीक है फिर, थैंक यू सो मच। आज की क्लास यहीं पे वाइंड अप करते हैं। कोई डाउट या कुछ क्वेरीज आपको हो तो आप पूछ सकते हैं।
Thank you sir.
Welcome,
Thank you sir.
Thank you.
Thank you sir.
welcome बच्चों।
Thank you sir.